हेलो फ्रेंज, हो में टेस्टी बाइट में आपका स्वागत है, सर्दियां आ गई हैं और आज हम बनाएंगे गुड़ो और मुंगफली की चिकी यानि की गजक तो यहां मैंने भुने हुई मुंगफली की गिरियां ली है, यह मैं कच्ची मुंगफली लेकर आई थी बाजार से, जिनको मैंने घर लाकर हलकी फ्लेम में, लोट फ्लेम में मैंने 7-8 मिनिट के लिए इनको भून लिया था, और छिलका उतार कर इनको तयार कर लिया, और दो इसको कट कर लिया है छोटे पीसिज में एक चमच देसी घी और एक प्लेट में मैं यहां देखिए चिक्की सेट करने के लिए थोड़ा सा घी डालकर ग्रीस कर लेती हूँ ताकि चिक्की आसानी से सेट हो जाए और अब गुड को हम पिंग लाना शुरू कर देंगे साथ ही हम डालेंगे यहाँ पर देसी घी देसी घी से हमारी चिक्की का बहुत ही अच्छा टेक्स्चर और टेस्ट आता है और खाने में स्वाधिश्ट भी बनती है हम गुड को पिंग लाना शुरू कर लेंगे आप अपनी गैस की फ्लेम यहाँ पर मेडियम ही रखें हाई ना करें नहीं तो गुड क्या होगा जलना शुरू हो जाएगा और लगातार इसको चलाते रहें यह देखे गुड पिंगलना शुरू हो गया है जैसे जैसे गुड पिंगले गा उसका कलर भी थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो जाता है देखे लगातार चला तो हमें गुड़ को थोड़ा गाड़ा करना है और यह थोड़ा सा कलर में भी देखे डिफ्रेंस आना शुरू हो गया है तो इसी मुवमेंट पर हम इसको चेक करने के लिए एक कटोरी में ठंडा पानी लेंगे और थोड़े से गुड़ को इसमें डाल क यह अगर यह असाणी से टूट जाता है तो इसका मतल्ड तयार है लेकिन यह नहीं टूट whatnot चिप चिप हो रहा है इसका मतलब बंकर तयार नहीं हुआ है तो यहाँ पर हम दुबारा से थोड़ी देर के लिए फिर से पका लेते हैं मैंने 12 मिनिट के लिए ही सको दुबारा अब फिर से मैं इसको उसी तरह कटोरी में ठंडे पानी में डाल के चेक करूँगे, यह देखे इस बार डालने से ही पता लग रहा है कि गुड़ बनकर तयार हो गया है, हाथ से तोड़ने से एक बार में ही तूटके, यह देखे कैसे तूट रहा है, आप खा के भी चेक कर सकत अगर दात में ना चिपके, इसका मतलब गुड़ बनकर तयार है, और यहाँ साथ ही मुणफली के दाने अड़ कर देंगे, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अगर आप अपना गुड़ का कलर ऐसा नहीं चाहते, तो मुणफली के दाने अड़ करने से पहले, आप सोडा एड़ कर देजिए, उसे भी आपकी गज़क बहुत अच्छी बनकर तयार होगे, और आपके गुड़ का कलर हलका हो जाएगा, यहाँ मैंने गुड़ में नहीं मिलाई है आपका मीठा सोडा, इसलिए गुड़ थोड़ा गहरा बनकर तयार हुआ है, और मैं जल्दी स गरम-गरम में ही इसको ट्रांसफर करके सेट करना है, नहीं तो यह ठंडा होने के बाद सेट नहीं होगा, एक स्पेचुला पर दोनों तरफ से, देखें, देशी घी लगा लिया है, ताकि हम इसे गरम-गुड़ को अच्छे से से सेट कर सकें, यह देखें, चिकी को आप ब बना कर तियार कर सकते हैं, और मैं यहां इसको साथी गरम-गरम में ही देखें, चाको से निशान लगा रही हूँ, ताकि बाद में तोड़ने में आसानी रहे, आप चाहें तो जैसे माज़ी आप इसमें अपनी शेक दे सकते हैं, यह देखें, इसके बाद हम इसको चिकी को दस से पंदरा मिनिट के लिए रूम टेंपरिचर कर सेट होने के लिए छोड़ देंगे यह देखे अब हम इसको देखी तस मिनिट हो चुके हैं और चिकी बनकर बिल्कुल तयार है सर्दियों का मौसम है तो जल्दी से सेट हो जाती है यह देखे कितने बढ़िया से निकल रह ही है सारी को निकाल लेते है है चिकी का बहुत ही अच्छा कलर आया है इदेखे तोडने में भी बहुत ही क्रिस्पी लग रही है तो प्लेट में निकाल लेती हूं और आई है मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये देखे कितने क्रिस्पी और अच्छी चिकी बनकर तयार हुई है तो आप भी बनाएए खाईए और मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब केजिए थैंक यू